हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube channel Searchadda24 में। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि अभी अप्रेंटिसशिप सेकंड राउंड के लिए फॉर्म फिलअप हो रहे थे और ये उन बच्चों के लिए था जिनका पहला राउंड किसी भी कारण की वजह से छूट गया था, या तो एडमिट कार्ड डाउनलोड नहीं हो पाए थे, या तो registration नहीं कर पाए थे, या किसी भी कारण हो सकता है कि अगर वो सेंटर तक ही नहीं पहुंच पाए थे। ये उन बच्चों के लिए था और अभी तक ये डेट, लास्ट डेट इसकी ग्यारह तारीख थी और जो ख़त्म हो चुकी है। अभी ये जैसे ही आप अप्रेंटिसशिप की portal ओपन करेंगे ना, तो इसमें बहुत एक इंपॉर्टेंट न्यूज़ इन्होंने पब्लिश की है जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है और आप सभी को जानना बहुत ज़रूरी है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं कि न्यूज़ है क्या, ठीक है। तो जैसे ही हम नीचे जाएंगे और नीचे देखेंगे कि येलो कलर का जो ये दिख रहा है सेक्शन, इस पर एक मैसेज पॉपअप हो रहा है। तो इस मैसेज क्या है, मैसेज है, पहले इस मैसेज को हम पढ़ते हैं, फिर आगे मैं बताता हूँ क्या करना है आपको। और ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, आप सभी लास्ट तक जरूर देखिएगा। देखिए यहाँ पे जैसे आप देखेंगे यहाँ पे तो लिखा है format to compile reason for non registration and non issue of hall ticket to apprentice for एक सौ दस A I T is available in news and update section. News and update section का है मैं आपको ये भी बताऊंगा, ठीक है। Section of this portal all concern are requested to submit the data before इक्कीस ग्यारह, ठीक है। Information is precise format will only accepted. इसका मतलब ये था कि एक फॉर्मेट दिया गया है न्यूज़ एंड अपडेट सेक्शन में, ये मैं बताऊंगा आपको कहाँ दिया गया है, ठीक है। उस सेक्शन में क्या करना आपको, उस फॉर्मेट में पूरा का पूरा अपना डेटा फिलअप करके और एक ईमेल आईडी पे सेंड करना है, ठीक है। और ये किन्हें सेंड करना है मैं ये भी बताऊंगा आपको। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम जाएंगे यहाँ पे, देखिए न्यूज़ एंड अपडेट सेक्शन दिख गया आपको। यहाँ पे लिखा गया है format to submit of reason for non registration and non generation of hall tickets for A I T, ठीक है। इस पर हम जैसे क्लिक करेंगे तो ये एक वर्ड डॉक्यूमेंट खुल जाता है, ठीक है, डाउनलोड होता है। इस वर्ड डॉक्यूमेंट में क्या बताया गया है तो देखेंगे सबसे पहले लिखा गया है data collection for next A I T planning purpose. इसका मतलब यह है कि इन्होंने जो बच्चे छूट गए थे किसी भी कारण से अभी तक छूट चुके हैं, ये उनके लिए है, ठीक है। जैसा कि मैं आपको बता दूं कि दो हज़ार उन्नीस अप्रैल के बाद अप्रेंटिसशिप का कोई भी अभी तक एग्ज़ाम नहीं हुआ है, तो इसलिए अगर डीजीटी चाहता है कि इस बार जो है कोई भी बच्चा छूटे ना, इसलिए ये दोबारा तीसरा चांस दे रहा है उन बच्चों के लिए जिनका अभी भी registration से नहीं हो पाया है। तो सबसे पहले आप देखेंगे यहाँ पे लिखा है please provide the following information of those apprentice were training and on before fifteen four two thousand twenty. इसका मतलब यह है कि पंद्रह चार से पहले दो हज़ार बीस से पहले किसी का भी अप्रेंटिसशिप पूरा हो चुका है तो वो भाई किसी भी कारण के वजह से अगर अपना एस्टेब्लिशमेंट के कारण या किसी और कारण के वजह से अपना registration नहीं कर पाए अभी भी फर्स्ट और सेकंड राउंड में, तो उनके लिए दोबारा से अच्छा मौका दिया गया है, ये आप दोबारा से कर सकते हैं registration. तो कैसे करेंगे, तो यहाँ पर देखिए जो ये सेक्शन दिया गया है, यहाँ पे आपको अपना एस्टेब्लिशमेंट का पूरा डेटा भरना है, ठीक है। ठीक है, एस्टेब्लिशमेंट स्टेट हो गया, एस्टेब्लिशमेंट डिस्ट्रिक्ट हो गया, एस्टेब्लिशमेंट नेम हो गया, और एस्टेब्लिशमेंट अपना नंबर होता है एस्टेब्लिशमेंट का, वो भी आपको पुटअप करना है यहाँ पे।
और डेट ऑफ सबमिशन, आपका फॉर्म सबमिट कर रहे हैं, ये आपको इंपॉर्टेंट है जो आपको भरना है आपको, ठीक है। ये उन्हीं बच्चों को भरना है जिन्होंने अभी तक अपना फॉर्म फिलअप नहीं किया फर्स्ट और दूसरा। मैं बार बार बोल रहा हूँ, जिनका ये उन्हीं बच्चों के लिए है जिनका फर्स्ट और सेकंड राउंड के लिए फॉर्म फिलअप अभी तक नहीं हुआ है। तो सबसे पहले आप सीरियल नंबर यहाँ डालेंगे, यहाँ पे अपना नंबर, ठीक है। यहाँ पे रीज़न डालना आपको क्यों, किस कारण की वजह से आपका छूट गया, लॉकडाउन के कारण छूट गया या किसी और कारण की वजह से छूट गया उसके लिए, या आपने फॉर्म फिलअप कर दिया और आपका एडमिट कार्ड डाउनलोड किया, ये भी रीज़न आप लिख सकते हो, ठीक है। या आपने अभी सेकंड राउंड और फर्स्ट राउंड के लिए अभी तक आपने एग्जाम फॉर्म फिलअप किया है या अभी नहीं किया है, ये भी आप यस और नो करेंगे। फिर यहाँ पर रिमार्क डालेंगे कुछ भी। उसके बाद आपको क्या करना है, ये इस ईमेल आईडी पे देखिए लिखा है Ajay Bhagat sixty eight at the rate G O V dot in, इस ईमेल आईडी पे आपको ये आपको सेंड करना है, ठीक है, डॉक्यूमेंट। तो ये उन्हीं बच्चों को सेंड करना है और उन्हीं स्टेब्लिशमेंट को सेंड करना है जिनका बच्चों का अभी तक रजिस्ट्रेशन अभी तक फर्स्ट और सेकंड राउंड के लिए नहीं हो पाया है। और किसी और को ये भरने की जरूरत नहीं है जिन्होंने अभी फर्स्ट और सेकंड राउंड अपना फॉर्म फिलअप कर दिया, वो इंतजार करे एडमिट कार्ड के लिए। और इन्होंने जो लास्ट डेट दी गई है इन्होंने बीस, बीस तारीख को दी है, तारीख के बाद मेरे हिसाब से एडमिट कार्ड आ जाएगा और आपका एग्जाम होने की संभावना है दिसंबर के अंदर। कंफर्म दिसंबर में एग्जाम होगा और जनवरी फरवरी में आपका रिजल्ट आ जाएगा कंफर्म, ठीक है। तो आशा करता हूं कि आपका सारा डाउट मैंने क्लियर कर दिया होगा इस वीडियो में। अगर इस वीडियो से रिलेटेड और भी कोई डाउट आपका तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा, मैं उसका रिप्लाई जरूर दूंगा। थैंक यू दोस्तों।